So hey guys welcome to my channel. आज हम इस वीडियो में बात करेंगे E-Shram Card के बारे में। अगर आप पहले से E-Shram Card बनाया था और उसमें आप जो भी Mobile number दिए थे वो Mobile number अभी आपके पास अवेलेबल नहीं है, फिर भी आप E-Shram Card को अपडेट करना चाहते हैं, डाउनलोड करना चाहते हैं, तो वो किस तरीके से करेंगे, आपका जो E-Shram Card का UAN number है वो किस तरीके से डाउनलोड करेंगे, आपको इस वीडियो में फुल इन्फॉर्मेशन बताऊंगा। अगर आप इस तरीके का प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं तो दोस्तों ये वीडियो शुरू से लेकर अंत तक देखिए, मैंने यहाँ पे पूरा इन्फॉर्मेशन स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, ठीक है। तो दोस्तों चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। सो गाइस, E-Shram Card download करने के लिए और अपडेट करने के लिए सबसे पहले आपको किसी भी एक ब्राउजर को ओपन करना है। यहाँ पे मैंने क्रोम ब्राउजर ओपन कर रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पे देखिए सर्च का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आप सर्च कर दीजिए ई-श्रम, ये लिख के आप सर्च कर दीजिए। जैसे सर्च करेंगे सबसे पहला जो वेबसाइट मिलेगा e shram dot G O V dot in, इसके ऊपर आप क्लिक कर दीजिए। जैसे इसमें क्लिक करेंगे इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। आप थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन कीजिए, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा रजिस्टर ऑन ई-श्रम, ठीक है, इसके ऊपर आप क्लिक कर दीजिए। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा। आपका जो E-Shram Card है वो अपडेट या डाउनलोड करने के लिए आपको इसके ऊपर क्लिक करना पड़ेगा, ऑलरेडी रजिस्टर, ठीक है, इसके ऊपर क्लिक कीजिए। अगर आपका फ़ोन नंबर अवेलेबल नहीं है तो नया नंबर से आप E-Shram Card download कर सकते हैं, ठीक है। उसके लिए आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा अपडेट प्रोफाइल, इसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे एक फ़ोन नंबर टाइप कीजिए। यहाँ पे लिखा आएगा कि आधार Mobile number यहाँ पे एंटर कीजिए, लेकिन आप किसी भी प्रकार की नंबर यहाँ पे एंटर कर सकते हैं, ठीक है। आपका Mobile number एंटर करने के बाद यहाँ पे देखिए कैप्चा मिलेगा, ये कैप्चा को यहाँ पे same to same fill up कर दीजिए। कैप्चा फिलअप करने के बाद यहाँ पे सेंड ओटीपी का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर आप क्लिक कर दीजिए। जो Mobile number आप यहाँ पे दिए थे उसमें एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी आप यहाँ पे एंटर कर दीजिए। ओटीपी एंटर करने के बाद यहाँ पे सबमिट का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर आप क्लिक कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा आधार नंबर, ठीक है, जो आधार नंबर से आप श्रम कार्ड बनाया था वो नंबर यहाँ पे आप टाइप कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे तीन ऑप्शन मिलेगा, फिंगरप्रिंट, आइरिस और ओटीपी। वेरिफिकेशन के लिए जो चीज़ आपके पास अवेलेबल है वो यहाँ पे क्लिक कीजिए। अगर आपके पास फिंगरप्रिंट अवेलेबल है तो यहाँ पे क्लिक कीजिए, अगर आइरिस अवेलेबल तो यहाँ पे क्लिक कीजिए, अगर आपके पास आधार कार्ड का Mobile number अवेलेबल है तो ओटीपी ऑप्शन पे क्लिक कीजिए। इसमें क्लिक करने के बाद यहाँ पे कैप्चा आ जाएगा, कैप्चा को यहाँ पे आप टाइप कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे सबमिट का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर आप क्लिक कर दीजिए। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे आधार कार्ड का नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी यहाँ पे आप टाइप कर दीजिए। उसके बाद वैलिडेट वाला ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए।
वैलिडेट होने के बाद इस तरीके का ऑप्शन मिल जाएगा। आप यहाँ पे क्लिक कीजिए अपडेट ई के वाई सी इन्फॉर्मेशन, ठीक है। यहाँ पे एक बॉक्स आएगा, इस बॉक्स में मत क्लिक कीजिए, डायरेक्टली यहाँ पे आप क्लिक कीजिए अपडेट ई के वाई सी इन्फॉर्मेशन। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेगा, एक है अपडेट प्रोफाइल और एक है डाउनलोड UAN card, ठीक है। अगर आप अपना श्रम कार्ड को अपडेट करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करना होगा, अगर श्रम कार्ड डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करना होगा, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि अपडेट कैसे करेंगे। यहाँ पे क्लिक कीजिए सबसे पहले। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे सिक्स बॉक्स आ जाएगा, personal information, address, education and income, occupation and skill, bank account details, preview and profile, ठीक है। तो ये सारे चीज़ अपडेट करना होगा। सबसे पहले यहाँ पे आप क्लिक कीजिए पर्सनल इन्फॉर्मेशन, इसमें क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक आ जाएगा, यहाँ से आप येस कीजिए। उसके बाद आपका जो भी पर्सनल इन्फॉर्मेशन था यहाँ पे शो होंगे। थोड़ा सा आप स्क्रॉल डाउन कीजिए, यहाँ पे नया ऐड किया है नॉमिनी डिटेल्स, ठीक है। तो पहले तो नॉमिनी डिटेल्स नहीं था, अभी यहाँ पे नया ऐड कर दिया है, इसको आपको फिलअप करना होगा। तो जिसका नाम से आप यहाँ पे नॉमिनी देना चाहते हैं उसका नाम यहाँ पे आप टाइप कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे नॉमिनी का डेट ऑफ बर्थ टाइप कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे नॉमिनी का जेंडर यहाँ पे चूज कीजिए, मेल फीमेल जो भी है वो यहाँ पे चूज कीजिए। उसके बाद यहाँ पे लिखा है रिलेशनशिप विद पॉलिसी होल्डर, मतलब आप जो नॉमिनी देते हैं वो आपको क्या लगता है, ठीक है, वो यहाँ पे आप सेलेक्ट कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे आ जाएगा नॉमिनी एड्रेस, नॉमिनी का जो भी एड्रेस है पर्सनल एड्रेस वो यहाँ पे आप एड्रेस टाइप कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे नॉमिनी का फ़ोन नंबर आप टाइप कर दीजिए। ये सारे चीज़ कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा अपडेट, इसके ऊपर आप क्लिक कर दीजिए। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे लिखा है please continue update the information, यहाँ पे आप कंटिन्यू कीजिए। जैसे कंटिन्यू करेंगे आपका जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन था वो अपडेट कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे क्लिक कीजिए एड्रेस, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे येस कीजिए और आपका जो भी एड्रेस है वो यहाँ पे जो भी ब्लैंक बॉक्स आएगा उसको फिलअप कर दीजिए, ठीक है। ये सारे चीज़ आप आपका हिसाब से फिलअप कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे अपडेट कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे आ जाएगा एजुकेशन एंड इनकम, इसके ऊपर आप क्लिक कर दीजिए। अगर यहाँ से कुछ भी अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पे चेंज करके अपडेट कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आ जाएगा ऑक्यूपेशन एंड स्किल, जो भी काम करते हैं उसके बारे में यहाँ पे लिखिए। उसके बाद यहाँ पे अपडेट कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे आएगा बैंक अकाउंट डिटेल्स, यहाँ पे येस कीजिए और यहाँ पे बैंक अकाउंट ओपन हो जाएगा। पहले जो अकाउंट नंबर दिया था वो यहाँ पे आ जाएगा। अगर ये अकाउंट आप रखना चाहते हैं तो यहाँ पे अपडेट कीजिए। अगर आप अकाउंट नंबर चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पे चेंज भी कर सकते हैं, ठीक है। सारे को फिलअप करने के बाद यहाँ पे अपडेट कर दीजिए।
उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन मिल गया फ्री व्यू प्रोफाइल, इसके ऊपर आप क्लिक कीजिए और आप जो भी डाटा आप एंटर किए थे वो यहाँ पे शो होंगे, आप पूरा चेक कीजिए, ठीक है। यहाँ पे चेक करने के बाद यहाँ पे बैक कर सकते हैं। तो दोस्तों आपका जो UAN card था यानी कि श्रम कार्ड था वो इसी तरीके से अपडेट कर सकते हैं। अगर आप अपना श्रम कार्ड को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक कीजिए डाउनलोड UAN card, ठीक है। जैसे आप क्लिक करेंगे आपका जो श्रम कार्ड है वो यहाँ पे आ जाएगा, इसी तरह शो होंगे। आप यहाँ से श्रम कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं, डाउनलोड UAN card, ठीक है। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे आपका जो श्रम कार्ड है वो डाउनलोड हो जाएगा। तो दोस्तों इसी तरीके से आप अपना श्रम कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपका फ़ोन नंबर नहीं है तो फिर भी आप दूसरा फ़ोन नंबर से यहाँ पे श्रम कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। और इसमें अगर आप नया नंबर जोड़ना चाहते हैं तो यहाँ पे आप क्लिक कर दीजिए अपडेट प्रोफाइल, उसके बाद पर्सनल इन्फॉर्मेशन और येस कीजिए। देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा फ़ोन नंबर का, ठीक है। अगर आपका ये नंबर अवेलेबल नहीं है तो यहाँ पे एडिट कीजिए और यहाँ पे एडिट करके नया नंबर यहाँ पे टाइप कीजिए, एक ओटीपी जाएगा, ओटीपी को वेरिफिकेशन कीजिए, उसके बाद आपका जो फ़ोन नंबर है वो चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों इसी तरीके से आप अपना फ़ोन नंबर को भी चेंज कर सकते हैं, अपडेट कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।